जय हिंद दोस्तों, economics क्लास में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम सीखेंगे अंतर करना साधनों के बीच में। जो हमने पांच संसाधन पढ़े हुए हैं उत्पादन के, भूमि, पूंजी, श्रम, संगठन और साहस, सभी में आज हम अंतर करके देखेंगे। तो आइए जल्दी से समझते हैं। मैंने ये जो टेबल बनाई हुई है दोस्तों, ये इस प्रकार से डिजाइन की है कि आपको अच्छे से याद हो जाए और आपको, आप किसी भी प्रकार से कंफ्यूज ना हो। देखिए, चाहे आपसे पूछ लिया जाए भूमि और पूंजी में अंतर बताइए, चाहे आपसे पूछ लिया जाए पूंजी एवं श्रम में अंतर बताइए, चाहे आपसे पूछ लिया जाए श्रम एवं संगठन में अंतर बताइए, और चाहे आपसे पूछ लिया जाए संगठन एवं साहस में अंतर बताइए। किसी का भी किसी के साथ अंतर पूछ लिया जाता है तो इस टेबल के द्वारा आप आसानी से उत्तर लिख सकते हैं और एक अच्छा उत्तर लिख पाएंगे। ये मैंने अंतर के आधार यहाँ पर लिख लिए हैं। इन्हीं के आधार पर पांचों संसाधनों में मैंने अंतर किया है। पहला है अर्थ एवं परिभाषा, उसको हम अर्थ लिखेंगे, परिभाषा लिखेंगे, जिसका भी पूछा जाता है। भूमि पूंजी का पूछ लिया जाए कि भूमि एवं पूंजी में अंतर बताइए, या फिर भूमि एवं संगठन में अंतर बताइए, किसी में भी पूछा जाता है, आप आसानी से लिख सकते हैं। आपको केवल क्या ध्यान रखना है, ये पांच बिंदु, ये पांच बिंदु आपने ध्यान रख लिए तो आप आसानी से कोई से भी साधन का अंतर आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए एक एक करके समझ लेते हैं। देखिए, पहला लिखा है मैंने, अंतर का आधार क्या है, अर्थ एवं परिभाषा। हमें पहले, सबसे पहले बिंदु में क्या लिखना है, अर्थ लिखना है या फिर उसकी परिभाषा लिख देना है, तो वो अंतर हो जाएगा। किस प्रकार से, जैसे भूमि या फिर श्रम या फिर भूमि और पूंजी में पूछा जाता है तो अंतर का आधार लिखेंगे हम परिभाषा या अर्थ एक नंबर पे। उसके बाद लिख देंगे भूमि क्या होती है, प्रकृति से प्राप्त निःशुल्क उपहार होती है, जिसके अंतर्गत भूमि के धरातल, भूमि के धरातल के नीचे जो भी संसाधन होते हैं वो हमें निःशुल्क प्राप्त होते हैं। पूंजी का अर्थ क्या लिखेंगे, पूंजी क्या है, पूंजी प्रकृति द्वारा नहीं दी जाती, पूंजी क्या होती है, ये मनुष्य के द्वारा अर्जित आय होती है और धन का वह भाग होता है जो और अधिक धन अर्जित करने में काम आता है। इतना हो गया। इसके बाद चलिए इनमें हम एक एक पॉइंट समझ लेते हैं कि सभी का अर्थ क्या हो। जैसे हमने अभी ये समझ लिया, परिभाषा समझ ले पहले, परिभाषाएं सबकी परिभाषाएं क्या होती हैं, तो सबकी परिभाषाएं आप याद कर लेंगे, तो परिभाषा वाले पॉइंट में हम लिख देंगे। इस दोनों की समझ में आ गई है। भूमि क्या होती है, प्रकृति से निःशुल्क मिलती है, जिसके अंतर्गत अर्थशास्त्र में भूमि से प्राप्त, चाहे वह धरातल के ऊपर हो, धरातल स्वयं और धरातल के नीचे जो भी खनिज रहते हैं, खनिज पदार्थ, जो सब कुछ किसमें आता है, ये शामिल किया जाता है भूमि में। इसके बाद पूंजी देखिए, पूंजी धन का वह भाग होती है जो और अधिक धन अर्जित करने के लिए प्राप्त की जाती है। जैसे कि हमने उदाहरण लिया था, मान लीजिए हमारी आय दस हज़ार रुपये है और इस दस हज़ार में से, जैसे ये हमारी आय हो गई है दस हज़ार रुपये और इस दस हज़ार में से हम पाँच हज़ार रुपये की क्या कर लेते हैं, दुकान खोल लेते हैं। तो ये जो पाँच हज़ार रुपये है ये क्या कहलाएगा, ये पूंजी कहलाएगा। बाकी पूरा पैसा धन नहीं कहलाएगा। कितना कहलाएगा, पाँच हज़ार रुपये, क्योंकि पाँच हज़ार रुपये हमने कहाँ लगाए हैं, और अधिक धन अर्जित करने के लिए। तो पूंजी क्या होती है, धन का वह भाग होती है जो आय उत्पन्न करती है। इतना समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, अब श्रम की परिभाषा देख लेते हैं। श्रम की परिभाषा क्या ली थी हमने, मनुष्य द्वारा धन के लिए शारीरिक एवं मानसिक कार्य होता है। श्रम क्या होता है, मनुष्य के द्वारा धन प्राप्ति के लिए जो शारीरिक और मानसिक रूप से कार्य किया जाता है उसे हम श्रम कहते हैं। संगठन की क्या परिभाषा ली थी, संगठन के अंतर्गत जितने भी संसाधन होते हैं उत्पादन के, उन संसाधनों को एक अनुपात में, एक उचित अनुपात में बिठाया जाता है और उनका सामंजस्य किया जाता है। किस प्रकार से कि जो हम उत्पादन कर रहे हैं उस उत्पादन के लिए जिस वस्तु का भी निर्माण कर रहे हैं उसके लिए कितनी भूमि की आवश्यकता पड़ेगी, जिसमें फैक्ट्री भी बनेगी, रहने के लिए भी कुछ जगह होगी, उत्पादन रखने के लिए भी कुछ जगह होगी, स्टोर करने के लिए। तो क्या कर रहे हैं, एक नियोजन कर रहे हैं। तो संगठन एक प्रकार से नियोजन ही होता है। किसका नियोजन होता है, संसाधनों का। ठीक है, कितनी मशीनरी होगी, एक मशीन पर कितने काम करेंगे, कितने व्यक्ति कितना श्रम काम करेगा, और उन श्रमिकों के ऊपर कितने सुपरवाइजर होंगे, कितने सुपरवाइजरों के ऊपर एक मैनेजर होगा। ये क्या होता है, ये संगठन होता है। मतलब संसाधनों का उचित ढंग से उचित अनुपात में मिलाना और उनका सामंजस्य बिठाना। इसकी परिभाषा क्लियर हो गई। अब साहस क्या होता है, साहस की हमने क्या परिभाषा ली थी कि साहसी वह व्यक्ति होता है जो कि व्यापार में होने वाली अनिश्चितताओं और जोखिम, जोखिम किस प्रकार का कि हम किसी भी व्यापार में पैसा लगाते हैं तो हमें लाभ भी हो सकता है और हानि भी हो सकती है। अब साहसी व्यक्ति को दोनों ही वहन करना पड़ता है। यदि लाभ होगा तो वो वहन करेगा और हानि होगी तो भी उसी को वहन करनी होगी। कोई एक व्यक्ति होना चाहिए जो उस लाभ और हानि को वहन करता हो, वो क्या कहलाता है, साहसी कहलाता है। जिसके अंदर ये साहस नहीं है कि मैं हानि नहीं सह पाऊंगा तो फिर वो व्यापार नहीं कर पाता है। हानि को सहन वही व्यक्ति कर पाता है जो जिसके अंतर्गत ये गुण होता है, ये साहस होता है कि ठीक है व्यापार में एक बार हानि हो जाती है तो हो जाने दो, मैं अगली बार और अच्छे से नियोजन करूंगा, प्रबंधन करूंगा, जिससे मुझे लाभ प्राप्त होगा। वो क्या होता है, साहसी होता है। पांचों साधनों की परिभाषा हो गई। दूसरा अंतर का आधार देखिए, क्रियाशीलता। क्रियाशीलता मतलब कि स्वयं कौन क्रिया करता है। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो मैं एक क्रिया कर रहा हूं, आप पढ़ रहे हैं तो आप एक क्रिया कर रहे हैं, आप कोई भी काम करेंगे तो आप क्या कहोगे, क्रियाशील होंगे। अब वो ही हमें साधनों में देखना है कि कौन से साधन क्रियाशील होते हैं, कौन से साधन क्रियाशील नहीं होते। आइए चलते हैं क्रियाशीलता में। देखिए भूमि कोई क्रिया करती है? नहीं करती। तो भूमि क्या है? एक निष्क्रिय साधन है। भूमि स्वयं कोई क्रिया नहीं करती है, तो क्या हो गया है? निष्क्रिय साधन। पूंजी भी क्या है? निष्क्रिय साधन है। पूंजी स्वयं से कोई कार्य करती है? आपके पास पैसा है, आप किसी वस्तु का उत्पादन करना चाहते हैं, स्वयं से उत्पादन कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। आपको उसके साथ क्रिया करनी पड़ेगी। उसे क्या, भूमि को, पूंजी को किसकी आवश्यकता होती है? श्रम की आवश्यकता होती है। श्रम के साथ आप क्रिया कर सकते हैं। आप मान लीजिए आपके घर में दो मंजिल मकान है और आप नीचे से कोई वस्तु ऊपर रखना चाहते हैं और वस्तु बड़ी बड़ी भारी मात्रा में है, मान के चलिए ईंट है, ईंट को आपको दूसरी मंजिल पे पहुंचाना है। आपके पास पैसे हैं एक हज़ार रुपये, आप एक हज़ार रुपये से बोल सकते हैं क्या कि ये ईंट छत पर पहुंचा दीजिए? नहीं बोल सकते। आपको क्या करना पड़ेगा? आप श्रमिक लगा सकते हैं, श्रमिक उसको भेजा देगा छत पर और आप श्रमिक को पैसा दे सकते हैं। पूंजी की आवश्यकता श्रम, श्रमिक के द्वारा संभव है। पूंजी जो क्रिया करेगी वो श्रमिक के द्वारा संभव है, स्वयं कोई कार्य नहीं करती है, तो क्या है? निष्क्रिय साधन। भूमि भी कोई कार्य स्वयं नहीं करती है, तो वो भी निष्क्रिय साधन। श्रम एक सक्रिय साधन है, ये क्रिया के साथ कार्य करता है। आपने श्रमिक को पैसा दिया, उसने कार्य किया शारीरिक रूप से और ईंटों को कहाँ पहुंचाया? छत पर पहुंचाया, मतलब कि सक्रिय। यहाँ पर ये सभी चीजें ध्यान रखना है हमें। क्रियाशीलता हमने आधार ले लिया है। भूमि निष्क्रिय साधन होती है, स्वयं कोई क्रिया नहीं करती है। पूंजी भी निष्क्रिय साधन होती है, स्वयं कोई क्रिया नहीं करती है। श्रम सक्रिय साधन होता है, क्रिया के साथ कार्य करता है। संगठन भी इसी प्रकार का होता है। आपने एक फैक्ट्री लगाकर खड़ी कर दी और उसमें कोई श्रमिक नहीं लगाए तो क्या जो संगठन है वह उत्पादन कर सकता है? नहीं कर सकता। आपको स्वयं क्या करना पड़ेगा? उसमें सामंजस्य बिठाना पड़ेगा, कितने आदमी लगाना है, कितनी मशीनें हैं, ये सब क्या करना पड़ेगा? प्रबंध करना पड़ेगा, तब जाके संगठन कार्य करता है। तो संगठन भी कैसा होता है? निष्क्रिय होता है। इसके बाद साहस भी किस प्रकार का होता है? निष्क्रिय होता है। निष्क्रिय साहस मतलब कि जैसे आपके अंतर्गत ये है क्षमता है कि ठीक है हम वहन कर लेंगे, लेकिन आपके पास पैसा भी तो होना चाहिए व्यापार में लगाने के लिए। पैसा नहीं होगा तो आप कोई क्रिया कर पाएंगे, कोई साहस जुटा पाएंगे? नहीं जुटा पाएंगे। तो ये भी क्या है? निष्क्रिय है। क्रियाशीलता के आधार पर सभी में अंतर आ जाएगा। हमें केवल क्रियाशीलता याद रखनी है, उसके बाद किसी में भी पूछ लिया जाए हम लिख सकते हैं भूमि निष्क्रिय, पूंजी निष्क्रिय, श्रम सक्रिय, संगठन निष्क्रिय, साहस भी निष्क्रिय। इतना याद रहेगा। आगे चलिए, अगला है नाशवानता। नाशवानता मतलब कि जो नष्ट हो जाता है, जो समाप्त हो जाता है, उसे नाशवानता कहते हैं। अब कौन से साधन है जो नष्ट हो जाते हैं और कौन से साधन है जो नष्ट नहीं होते? केवल एक ही साधन है जो नष्ट नहीं होता है, भूमि। भूमि क्या है? अविनाशी शक्ति है, उसके पास अविनाशी शक्ति होती है। आपके, आपका जो मकान बना है, आप उसे गिराना चाहते हैं, मकान को तोड़ सकते हैं, उस जगह को तोड़ सकते हैं क्या? नहीं तोड़ सकेंगे। उस जगह पर आप बम पटकेंगे तो आपका मकान तहस नहस हो जाएगा, भूमि तहस नहस होगी क्या? नहीं होगी। थोड़ा सा गड्ढा हो जाएगा लेकिन भूमि नष्ट नहीं होगी। क्या है ये? अविनाशी शक्ति है। इसके पास भूमि क्या है? भूमि एक अविनाशी साधन है, इसे हम नष्ट नहीं कर सकते हैं। इसके बाद देखिए पूंजी क्या है? नाशवान है, पूंजी नष्ट हो जाती है। पूंजी को हम जला सकते हैं, पानी में गला सकते हैं, सड़ा सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, फाड़ के भी फेंक सकते हैं। तो पूंजी क्या है? नाशवान शक्ति है। इसको इस प्रकार से भी समझ सकते हैं। दूसरा, यदि इसे यदि हम खर्च कर देंगे तो भी ये नष्ट हो जाती है, हमारी ओर से तो नष्ट हो जाएगी, भले ही दूसरे व्यक्ति के पास पहुंच जाए। इसके बाद श्रम देखिए, श्रम भी क्या है? नाशवान हो जाता है। आपने जो श्रमिक लगाया है ईंटों को नीचे से ऊपर पहुंचाने के लिए, वो श्रम एक बार कर देगा, उसने ऊपर पहुंचा दी, उसका श्रम नष्ट हो गया। उसके बाद आप श्रम को कहीं प्रयोग ला सकते हो, वो जो श्रम करके गया है वो श्रम आपको देकर तो नहीं जाएगा कि आप हमें अपना श्रम दे जाइए, हमें जब जरूरत पड़ेगी हम छत से ईंटें फिर से नीचे पहुंचा लेंगे। ऐसा हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। तो श्रम भी क्या होता है? नाशवान होता है। संगठन भी नाशवान होता है, भूमि पर बना रहता है, वो भी नष्ट हो जाता है। साहस भी नष्ट हो जाता है। तो केवल कौन सा साधन है जो अविनाशी है? भूमि केवल अविनाशी है। तो अविनाशी नाशवानता का हमें पॉइंट याद रखना है। और भूमि और इसके अलावा चारों में से कोई सा भी पूछ लिया जाए तो नाशवानता लिखेंगे, भूमि तो अविनाशी है, बाकी सभी नाशवान है। ये एक ट्रिक होती है, एक फॉर्मूला होता है जिसे हम आसानी से याद रख सकते हैं और आसानी से लिख सकते हैं। अगला देखिए क्या है, गतिशीलता। गतिशीलता किसमें होती है? गति कौन करता है? स्थिर और गतिशील। अब दो ही पॉइंट आते हैं, या तो साधन स्थिर होंगे और या फिर गतिशील होंगे। मतलब कि एक व्यवसाय से दूसरे व्यवसाय में हम आसानी से किसे निकाल के डाल सकते हैं, जिसमें गतिशीलता होती है उसी को निकाल के डाल सकते हैं। जैसे पैसा है, रुपए को हम एक व्यापार से लेकर दूसरे व्यापार में आसानी से क्या कर सकते हैं, ट्रांसफर कर सकते हैं। तो ये क्या है, गतिशीलता है। अब इसी के आधार पर देखिए, भूमि क्या है, स्थिर साधन है। भूमि कौन सा है, स्थिर साधन है, इसमें हम गतिशीलता नहीं मान सकते हैं, ये गति भी नहीं करती है। आपका जो मकान है वह एक जगह से दूसरी जगह पे जाता है क्या? नहीं जाता। आप जाते हैं, बिल्कुल जाते हैं। आप क्या करते हैं, गति करते हैं। ये क्या होती है, गतिशीलता। तो भूमि क्या है, भूमि एक स्थिर साधन है और पूंजी एक गतिशील साधन है। रुपए को हम किसी भी व्यापार से निकालकर किसी भी व्यापार में लगा सकते हैं। आपकी एक दुकान है, आप चाहें आपको इसमें अच्छा फायदा हो गया, आप चाहें तो जैसे मान लीजिए आपके पास पहले किराने की दुकान है, किराने की दुकान नहीं चल रही है, आपने निकाल के कपड़े की दुकान डाल ली।
आप उस सामान को बिक्री करोगे या फिर डीलर को रिटर्न कर दोगे पैसा, और वो जो माल है आपके पास, और उससे कपड़े खरीद लोगे। आसानी से क्या कर सकती है, गतिशील कर सकती है। तो भूमि स्थिर है और पूंजी गतिशील है। श्रम भी क्या है, गतिशील है। किस प्रकार से गतिशील है? श्रमिक को हम कहीं भी ले जाकर काम करा सकते हैं। ये हो गया। संगठन स्थिर साधन है। संगठन एक ही जगह होता है, हर जगह तो नहीं होता ना, जहां पर हमारी फैक्ट्री होगी वहीं पर होगा। तो ये भी क्या है, स्थिर साधन है। साहस गतिशील है, साहस में गतिशीलता रहती है। साहस आगे के लिए भी हो सकता है, पीछे के लिए भी हो सकता है। साहस, जब साहस की जरूरत पड़ेगी तब हम साहस का प्रयोग कर सकते हैं। साहस को हम एक व्यापार से लेकर दूसरे व्यापार में भी डाल सकते हैं। मान लीजिए साहस इस प्रकार का कि मुझे इस व्यापार में लॉस हो गया, मुझे इस व्यापार में हानि हो गई है, तो मैं एक काम करता हूँ, इस व्यापार को बंद कर देता हूँ और साहस दिखाता हूँ कि दूसरा व्यापार डाल लेता हूँ। मेरी किराने की दुकान नहीं चल रही है, मैं इसको बंद कर देता हूँ और कपड़े की दुकान डाल लेता हूँ। तो साहस क्या है, गतिशील है, एक व्यापार से दूसरे व्यापार में हम लगा सकते हैं। ये हो गया गतिशीलता वाला पॉइंट क्लियर। इसके बाद आ जाइए प्रकृति का उपहार। प्रकृति का उपहार मतलब कि प्राकृतिक रूप से कौन से साधन हमें मिले हुए हैं उसके आधार पर अंतर। तो प्रकृति से कौन से साधन मिलते हैं? भूमि प्रकृति से मिलती है, खनिज पदार्थ प्रकृति से मिलते हैं, प्रकाश प्रकृति से मिलता है, वायु प्रकृति से मिलती है। तो ये साधन कौन से हैं? जो प्रकृति द्वारा हमें निःशुल्क दिए जाते हैं, उन्हें हम प्रकृति प्रदत्त साधन कहते हैं। उनके आधार पर अंतर करेंगे सभी में। देखिए तो भूमि तो प्रकृति का एक निःशुल्क उपहार है, हमें प्रकृति से मिला हुआ है, ये याद रखना है। और इतना भी हम लिख देंगे तो भी हमारा काम हो जाएगा। पूंजी क्या प्रकृति प्रदत्त है? नहीं है। पूंजी क्या है? मनुष्य द्वारा कृत साधन होती है, अर्जित आय होती है। क्या होती है? मनुष्य के द्वारा निर्मित होती है, मनुष्य की क्रियाओं के द्वारा ये निर्मित होती है और मनुष्य के द्वारा अर्जित एक प्रकार से आय होती है और आय का वह भाग होती है जिससे और अधिक आय अर्जित की जाती है। ये पूंजी में अंतर लिखना है हमें। भूमि में क्या लिखेंगे? भूमि प्रकृति द्वारा निःशुल्क प्रदान है, इसमें कोई पैसा नहीं लगता है। लेकिन पूंजी क्या है? मनुष्यकृत साधन है, मनुष्य के द्वारा निर्मित साधन है, ये उसकी आय होती है, ये लिखेंगे। और यदि श्रम का आता है तो श्रम में क्या लिखेंगे? श्रम धन अर्जन की शारीरिक या मानसिक क्रिया है, ना कि प्रकृति द्वारा प्रदत्त है। प्रकृति से मिला हुआ है क्या श्रम? नहीं मिला हुआ। किससे मिलेगा? श्रमिक से मिलेगा। तो श्रम धन अर्जन की एक शारीरिक और मानसिक क्रिया है जो कि श्रमिक हमें प्रदान करता है। इसके बाद संगठन में देखिए, संगठन भी मानव द्वारा निर्मित होता है और इसमें संसाधनों का सामंजस्य किया जाता है, ये भी प्रकृति के द्वारा नहीं मिलता।
साहस भी हमें प्रकृति से मिलता है क्या? ये मनुष्य की आंतरिक क्रिया होती है, मनुष्य की स्वाभाविक या मानसिक या मनोवैज्ञानिक क्रिया हम कह सकते हैं। लेकिन प्रकृति से साहस तो सभी व्यक्तियों को मिलता है, लेकिन लाभ और हानि का जो उत्तरदायी होता है वो मनुष्य होता है। इसलिए क्या माना है इसको? मनुष्य मैंने लिख दिया है, प्रकृति नहीं लिखा। तो आप भी यही लिखेंगे, आपका गलत नहीं होगा। क्या लिखेंगे? साहस लाभ और हानि को वहन करने का एक मानवीय शक्ति है। किसकी शक्ति है? मानवीय शक्ति। अपने व्यापार में होने वाली लाभ और हानि को वहन करने का उत्तरदायी कौन होता है? मनुष्य होता है, ना कि प्रकृति। इतना लिख देंगे, कंप्लीट हो जाएगा। अब एक आखिरी और बचा है, आखिरी कौन सा है? अल्पकाल एवं दीर्घकाल में परिवर्तनशीलता। अल्पकाल कौन सा होता है? थोड़े समय के लिए, और दीर्घकाल लंबे समय के लिए। अल्पकाल मतलब कि छोटा समय, दीर्घकाल मतलब कि एक लंबा समय। अब हमने जैसे कि कल की एक क्लास ली है हमने उत्पादन फलन की, उसमें हमने दो प्रकार का उत्पादन फलन समझा है, जिसमें हमने ये समझा कि जो साधन होते हैं जिससे हम उत्पादन करते हैं, भूमि, पूंजी, श्रम, संगठन, साहस, ये जो साधन होते हैं ये लंबे समय में तो सभी परिवर्तनशील होते हैं, सभी में हम परिवर्तन कर सकते हैं, भूमि भी ज़्यादा खरीद सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं अपनी आवश्यकता अनुसार। पूंजी में भी परिवर्तन, श्रम में भी परिवर्तन, संगठन में भी, साहस में, सभी में परिवर्तन कर सकते हैं लंबे समय में। लेकिन अल्पकाल में कुछ ही साधन होते हैं जिनमें हम परिवर्तन करके उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। उसी आधार पर हमें क्या करना है? अंतर करना है। किस प्रकार से? देखिए, अल्पकाल एवं दीर्घकाल में परिवर्तनशीलता। तो भूमि में, भूमि दीर्घकाल में परिवर्तनशील है, अल्पकाल में नहीं है। अल्पकाल में हम भूमि में परिवर्तन नहीं कर सकते। पूंजी क्या है? पूंजी अल्पकाल में परिवर्तनशील होती है, जिसे हम कम समय में भी परिवर्तन कर सकते हैं। श्रम भी अल्पकाल में परिवर्तनशील होता है तो दीर्घकाल में भी परिवर्तनशील होगा। संगठन, संपूर्ण संगठन केवल दीर्घकाल में ही परिवर्तनशील होता है। एक महीने में हम कोई फैक्ट्री नहीं लगा सकते हैं, एक दिन में कोई फैक्ट्री नहीं लगा सकते हैं। ये क्या है? छोटे समय है। एक साल या फिर दो साल तीन साल में एक संगठन खड़ा हो जाता है, तो ये क्या रहता है? दीर्घकाल में परिवर्तनशील रहता है। साहस अल्पकाल में भी परिवर्तनशील होता है और दीर्घकाल में भी परिवर्तनशील होता है। तो ये हम दोनों पॉइंट करके लिख सकते हैं, ठीक है। ये ऐसे बिंदु हैं जो पांचों संग, पांचों जो साधन है हमारे उत्पादन के साधन, सभी में अंतर स्पष्ट करते हैं। तो हमें कुछ याद नहीं रखना है, हमें क्या याद रख लेना है? ये पांच पॉइंट, पांच छह पॉइंट याद रख लेने हैं। एक सबसे पहले अर्थ और परिभाषा, इसके बाद क्रियाशीलता, नाशवानता, गतिशीलता, प्रकृति का उपहार और अल्पकाल एवं दीर्घकाल। आपका आंसर परफेक्ट होगा। यदि तीन मार्क्स का होगा, तीन मार्क्स से ज़्यादा आपसे ये प्रश्न नहीं पूछा जाएगा, ये आप लिख के ले लो। आपसे जो पूछा जाएगा वो सिर्फ तीन मार्क्स का पूछा जाएगा या फिर दो मार्क्स का। किस प्रकार से भूमि एवं पूंजी में अंतर बताइए, बस। इसके अलावा क्या पूछा जा सकता है? भूमि एवं श्रम में अंतर बताइए, जितने भी हैं सभी को एक दूसरे से अंतर पूछा जा सकता है। आपको बस ये पाँच छः पॉइंट याद रखना है, छः पॉइंट आप लिख देंगे, तीन मार्क्स आपके कंप्लीट हो गए। क्लियर हो गया? आज के लिए इतना काफ़ी है। आप में से एक व्यक्ति ने कमेंट किया था कि सर संसाधनों में अंतर बता दीजिए। आप लोग कमेंट करते हैं, मुझे अच्छा लगता है कि आप क्या पढ़ना चाहते हैं। देखिए मैं अपने मन से पढ़ाऊंगा, आप कुछ और पढ़ना चाहते हैं तो फिर थोड़ा सा अंतर रहता है। और आप लोग कमेंट करके बताते हैं कि सर ये चीज़ पर वीडियो बना दीजिए, तो मुझे मज़ा आता है वीडियो बनाने में। आपका कमेंट आया है, मैंने इसलिए करवा दिया है। इसके बाद एक कमेंट और है तो उस पर भी वीडियो आएगी। जो भी आप कमेंट करेंगे उस पर वीडियो लेके आऊँगा। आप कमेंट नहीं करेंगे तो हम कंटिन्यू चलेंगे जिस प्रकार से हम काम कर रहे हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।